Hello and welcome friends, Libre Calc सीखने की सीरीज में मैं सूरज आपका स्वागत करता हूं। और आज की ये वीडियो है लीब्रा कैल्क की। क्या सीखने वाले हैं आइए आपको बताता हूं। देखिए यहाँ पर देख सकते हैं नेम ऑफ एम्प्लॉयज लिखा हुआ है, उनकी सैलरी लिखी हुई। इसके ऊपर हमको डाटा बार लगाना है। तो ये सैलरी जो है इनकी, इसके ऊपर हम अगर डेटा बार लगाना चाहते हैं, ठीक है, सैलरी के कैलकुलेशन के लिए, तो आप जा सकते हैं कंडीशनल फॉर्मेटिंग पे। ये कंडीशनल फॉर्मेटिंग आपको एक्सेल में कहाँ मिलता था और यहाँ पर कहाँ मिलता है वो आपको दिखा रहा हूँ। एक्सेल में तो आपने देखा ही है। यहाँ पे आपको मिल जाएगा डेटा बार, इस पे चले जाइए और यहाँ से आप देख सकते हैं ये दिया हुआ है ऑल सेल, ठीक है, और फिर यहाँ ऑटोमेटिक दिया हुआ है, यहाँ कुछ ऑप्शंस दिए गए हैं और यहाँ पर मोर ऑप्शन है, ठीक है। तो आपको कौन सा डेटा बार लगाना है वो देख लीजिए। लाइक यहाँ पे देख सकते हैं कलर वर्टिकल एक्सेस दिया हुआ है, डॉक्यूमेंट कलर दिया हुआ है, यहाँ नेगेटिव दिया हुआ है, पॉजिटिव दिया हुआ है। तो जो भी आपको कलर यूज करना हो वो यूज कर लीजिए, ठीक है। और यहाँ से ओके करता हूँ और फिर यहाँ से ओके करता हूँ तो आप देखेंगे कि यहाँ पर डेटा बार अप्लाई हो चुका है और जिसकी सैलरी जो है ज्यादा है उसका बार उतना बड़ा है। देख सकते हैं जिनकी सैलरी सबसे ज्यादा है उस पे उतना बड़ा बार लगा हुआ है। अगर आप इसका कलर बदलना चाहते हैं तो यहाँ पे आइए, फिर इसको सिलेक्शन में लीजिए, फिर जाइए वापस से कंडीशनल फॉर्मेटिंग पर और यहाँ से आ जाइए डेटा बार पर। आ गए। अब यहाँ पर क्या करना है, वापस से चलना है मोर ऑप्शन पर और आप देख सकते हैं ये जो डॉक्यूमेंट कलर 9 दिया हुआ है इसको हम चेंज कर सकते हैं। अगर मान लीजिए ब्लू कलर देना चाहते हैं तो ब्लू कलर दे दीजिए और फिर यहाँ से ओके कर देंगे तो यहाँ पर ब्लू कलर अप्लाई हो जाएगा कुछ इस तरीके से। तो I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आएगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे शेयर करें। Thank you for watching this video.